नमस्कार दोस्तों मैं हूँ मनविंदर और मेरी चैनल पे आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है एक बड़ी खबर के साथ मैं हूँ आपके सामने करोना ने जिस तरीके से स्पीट पकड़ी है सरकार को बहुत सारी चीज़े में बदलाव करना पड़ा है केंदरे ने आज य बारवी की परिक्षा फिलहार टाल दी है और सरकार एक जून को बारवी की परिक्षा पर फैसला करेगी एक्जाम कराने का फैसला शात्रों को पंदरा दिन के बीच में उनको बता दिया जाएगा कि कब होना है एक्जाम यानि कि पंदरा जून के बाद ही परिक्षा हो सकती और दुसरी सबसे बड़ी बात यह है कि दो और फैसले हैं जो इन परिक्षा से जुड़े हुए सरकार ने लिये हैं चार मई से 14 जुन तक चलने वाली बारवी की बोर्ट की परिक्षा अभी टाली गई है ये परिक्षा परिक्षा के बाद होगी एक जुन को हालात की समिक्षा की जाएगी उसके बाद इसे फैसला लिया जाएगा और देखिए अगर परिक्षा होती है तो कम से कम 15 दिन का समय जो है वो चात्रों को दिया जाएगा और दूसरा जो एक और फैसला लिया गया है वो दस्वीक चात्र के लिए है इनकी भी परिक्षा चार मई से 14 जुन तक होनी थी जो कि रद कर दी गई है यानि कि इस साल उनकी परिक्षा नहीं होगी सभी स्टूडेंट्स अगली क्लास में पर्मोट किया जाएंगे लेकिन रिजल्ट के साथ इस रिजल्ट का क्या आधार होगा सीवेसी इसे तैय करेगा अगर कोई चात्र वोट की और से दियेगे मार्क्स संतुष नहीं होगा तो परिक्षा में शामिल हो सकता है लेकिन ये परिक्षा तब होगी जब इसके लिए देश में हाला सामाने होगे एक और बात शिक्षा मंतराले से जुड़े एक ऑफिसर ने ये कहा है कि शौड नोटिस पर बार्मी के ऑनलाइन एक्जाम फिलाल संबब नहीं है इतनी जल्दी चातर अपने आपको ऑनलाइन पैटर्न के लिए कैसे तयार करेंगी ये भी अपने आप में एक बड़ा सावा लिए और देखते रहे हैं मेरा चैनल और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो आप इसको शेर कीजिए लाइक कीजिए और अपनी राय ज़रूर दीजेगा और सबसे बड़ी बात अगर आप मेरी चैनल पर नहीं है तो इसे आप सब्सक्राइब ज़रूर कीजि जय हिन जय भर है